Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं लेके आ गई हूँ बहुत ही अच्छे अच्छे एंड अमेजिंग किचन एंड घर से रिलेटेड कुछ tips हैं जो आपके बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो वीडियो को आप स्किप बिल्कुल मत करिएगा एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ जो मेरा पहला वीडियो है वो है दरवाजे के लॉक के ऊपर। इस तरीके से आप घर में, आपके सभी के घर में ना लॉक होता होगा जिसे हम बंद करते हैं। तो क्या होता है ना, कई बार ये जाम हो जाता है। जैसे ये देखिए कितना ही ज़्यादा टाइट हो गया है, बिल्कुल ये काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ मैं आपको एक ना बहुत बढ़िया जुगाड़ू tips बताने जा रही हूँ जो आपके काम आने वाली है। तो कर लेना है आपको क्या, आपको ले लेना है कॉटन एंड इसमें डाल देना है ना सरसों का तेल, ठीक है, मस्टर्ड ऑयल डालना है। और थोड़ा इतना डालिएगा ना कि ये जो कॉटन है ना वो उसे सोख ले एंड उसमें थोड़ा सा ना, जब हम इसे दबाएं तो उसमें दो चार बूंदे ऑयल के गिरने चाहिए। इस तरीके से आप इसमें डाल दीजिए। बहुत ही इजी है, बहुत ही यूज़फुल है, जो आप सभी के घर में ये कॉटन और मस्टर्ड ऑयल होता ही है। तो इस तरीके से मैंने डाल दिया है। मैंने एक बार डाला तो कम लगा मुझे, तो मैंने फिर से डाल दिया। मैंने जैसा बोला कि थोड़ा इसे गीला होना चाहिए। इसके बाद आपको क्या करना है ना, अपने दरवाजे के पास जाना है। ये मेरा मेन डोर है और मेन डोर ही इतना ख़राब हो गया, इतना टाइट हो गया है ना कि बिल्कुल इसे खुलता ही नहीं है। कई बार तो मेरे हाथ में भी चोट लग चुका है। तो इस तरीके से शायद आपके घर में भी प्रॉब्लम होती होगी। तो यहाँ जो कॉटन है ना उसे मैं अच्छी तरीके से पूरी जगह रगड़ रही हूँ और कुछ कुछ ऑयल जो है ना उसमें डाल भी रही हूँ। और इसके बाद आपको 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देना है। तो 10 से 15 मिनट हो गया है और देखिए हमारा जो मेन डोर का ये लॉक है ये कितने अच्छे से ओपन हो रहा है एंड क्लोज़ हो रहा है। अब बिल्कुल स्मूथ हो गया है, लग रहा है जैसे मक्खन जैसा हो गया। मुझे तो बिलीव ही नहीं हो रहा है। आई होप आपको ये tips पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं अपने दूसरे tips की तरफ। यहाँ जो मेरा दूसरा tips है वो बटर को लेकर है। कई बार क्या होता है ना, मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा जल्दी रहता है हमें, बच्चे स्कूल जाते हैं, हस्बैंड को ऑफिस जाना रहता है और हम अगर ब्रेड बटर को देने का सोचते हैं ना तो फिर लगता है कि अब बटर तो निकलेगा ही नहीं, ये काफ़ी हार्ड हो गया है। कई बार आपने बहुत सा tips ऐसा देखा होगा कि नाइफ़ को या स्पून को गर्म करके ना उस पर लगाते हैं, बट उससे कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि फिर वो ऑयल जैसा हो जाता है और फिर वो मज़ा नहीं आता ब्रेड और बटर में जब आप उसे ब्रेड में लगाओगे ना। तो यहाँ मैं आपको बहुत ही अच्छा एक tips बता रही हूँ जिसकी मदद से जो आपके बटर है बिल्कुल स्मूथ हो जाएंगे। तो आपको ले लेना है ये वाले ग्रेटर। नॉर्मली ये वाले जो ग्रेटर है ना वो सबके घर में होता ही है, बहुत इजी है, बहुत ही चीप है, तो सबके घर में होता ही है। तो फिर आपको करना क्या है ना, इस तरीके से ग्रेट कर लेना है, ठीक है। जिस तरीके से आप जिंजर को करते हो ना, बिल्कुल सेम उसी तरीके से देखिए कितने आसानी से ये निकल गया है। और अब इसके बाद अगर आप इसे ब्रेड पे लगाएंगे ना तो बहुत अच्छे से बटर लग जाता है स्मूथली। एंड बहुत ही अच्छा tips है, मुझे तो बहुत पसंद आता है। मॉर्निंग में अगर मेरे साथ भी ऐसा हो जाता है तो मैं ये वाले tips ज़रूर अपनाती हूँ। तो देखिए कितना ही स्मूथ हो गया है। तो आई होप आपको ये tips पसंद आई होगी। tips पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट tips की तरफ। तो यहाँ जो मेरा जो नेक्स्ट tips है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है एंड काफ़ी ज़्यादा चीप प्राइस में मैं इसे बनाने जा रही हूँ। तो मैं क्या करने वाली हूँ, मैं झाड़ू को पिलो कवर के अंदर डाल रही हूँ। बट ऐसा मैं क्यों कर रही हूँ, इस वीडियो में मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। तो ये जो मैं ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ, मैं क्लीनिंग के पर्पज़ से बना रही हूँ। तो कई बार क्या होता है ना, हम क्लीनिंग के लिए बाहर जाते हैं, मार्केट से लेके आते हैं एंड वो काफ़ी हमें महंगा भी पड़ता है एंड बहुत लोगों के पास तो ऐसा है नहीं कि वो अफोर्ड कर सके एक एक चीज़ की सफाई के लिए जाके बाहर मार्केट से ख़रीद लाएँ। तो घर पे ही इसे आप आसानी से बना सकते हैं। जो हम डस्टिंग वगैरह करते हैं ना, बहुत अच्छे से घर पे ही बन जाता है। आपको एक नॉर्मली पिलो कवर ले लेना है, कोई भी यूज़लेस या फिर कोई भी आपका फट गया हो, पुराना हो, उसे ले लीजिए एंड इस तरीके से झाड़ू के अंदर पिलो को पहना दीजिए एंड रबड़ लगा दीजिए टॉप पे भी एंड जहाँ से उसका एंड होता है वहाँ पे भी। ठीक है, बहुत ही अच्छा एक ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया है क्लीनिंग करने के लिए। तो चलिए मैं इसे क्लीनिंग आपको करके भी दिखाती हूँ कितना अच्छा ये क्लीन करता है एंड कोने कोने तक इसकी बहुत ही अच्छी से सफाई हो जाती है। इनकेस आपका कुछ मिरर का भी वर्क है, कुछ आपने वॉल पे मिरर वगैरह भी लगा रखा है ना, तो वो भी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। इस वीडियो में मैं देखिए आपको दिखा रही हूँ, कॉर्नर कॉर्नर से ऊपर तक की जो सफाई है ना, बहुत अच्छे से इससे हो जाती है और बहुत ही कितने कम पैसों में इसे मैंने बनाया है। तो आई होप आपको ये tips पसंद आई होगी। आपको भी अगर इस तरीके से क्लीनिंग करने का कुछ चाहिए तो आप इस तरीके से बना सकते हो। आई होप आपको ये tips पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट tips की तरफ। यहाँ जो मेरा नेक्स्ट tips है ना, वो है सीज़र एंड ये नाइफ़ के ऊपर है। ठीक है, कई बार क्या होता है इसका यूज़ करते करते इसमें जो धार है ना वो चली जाती है एंड इसका हम क्या करते हैं, बाहर धार वाला भी हमेशा आए तो जब ना मतलब मुमकिन तो नहीं है ना, तो आपको क्या करना है ना, एक गिलास में चावल ले लेना है। देखिए एक मैंने कांच का ग्लास लिया है छोटा, ये 250 एम एल का ग्लास है। इसमें मैंने पूरा नहीं भरा है, थोड़ा सा खाली रखा है, उसमें चावल डाल दिया है। इसके बाद आपको क्या करना है ना, आपने नाइफ़ को एंड सीज़र को इसमें इस तरीके से लगा देना है। ठीक है, जब भी आप यूज़ करिए नाइफ़ को या सीज़र को, इसके बाद धोने के बाद उसे पोंछ लीजिए, गीला नहीं, आप उसे सुखा लीजिए एंड इस तरीके से ना आप इसको रख दीजिए। तो इससे क्या होगा, इसका धार भी बना रहेगा, धार कभी नहीं जाएगा एंड देखने में भी ये कितना अच्छा लग रहा है। एक ऑर्गेनाइज़र तैयार हो गया है नाइफ़ एंड सीज़र को रखने वाला एंड इसमें आप बहुत सारे चीज़ें मतलब रख सकते हो, बहुत सारे नाइफ़ एंड सीज़र रख सकते हो। एंड मार्केट से भी लेने जाओ तो ऑर्गेनाइज़र बहुत ही एक्सपेंसिव मिलते हैं, चीप में आपको इतना दो दो चीज़ का काम हो रहा है, तो इससे बढ़िया और क्या ही हो सकता है। तो आई होप आपको ये tips पसंद आई होगी। चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching friends.